हेलो गाइज, हमने अली एक्स्प्रेस से एक शांदार हवाई जहास बनाने के लिए एक DIY किट मंगाया, इसमें इंजन नहीं है, लेकिन ये एक मिनट से ज्यादा हवा में उड़ सकता है, आप इसके नतीजे से बहुत हैरान होगे इस बॉक्स में एक बैग है, जिसमें हमारी ज़रत के लगबख सभी टुकड़े हैं, ये एक पॉलिधिन रैप है, जिसे आप एक आम प्लास्टिक बैग से बदल सकते हैं फिर ये एक बतली लगडी की प्लेट है, जिसमें हवाई जहास के फ्रेम और पंकों के लेजर कट वाले टुकड़े हैं, ये सिर्फ एक मिलिमीटर मोटा है, इसे लिए हवाई जहास के बहुत हलका होने की उम्मीद है फिर हमारे पास ये सफेद रबर बैंद है, जो ब्लेट को चलाएगा, और हवाई जहास का पंका बनाने और इसे जोडने के लिए कार्बन रॉट्स और सामान का एक चोटा बैग भी है और ये वो वज़ा है कि क्यों हम आपको तफसील से ये दिखाना चाते हैं, कि हवाई जहास कैसे जोडा चाता है ये चीनी मैनुल है, जिसका हमारे लिए कोई मतलब नहीं है अली एक्स्प्रेस की वेबसाइट पर हमें इसका अंग्रेजी अनुवाद मिला, लेकिन इसमें अभी भी बहुत कम जानकारी है इसलिए आप में से जो लोग इस तरह का हवाई जहास बनाना चाते हैं उनके लिए इसे आसान बनाने के लिए हमें खुद ही पूरा रास्ता तै करना होगा इस हरी प्रोटेक्टिव ट्यूब में तीन रोट्स है दो सबसे मोटे रोट को हमने एक साथ जोडने की कोशिश की लेकिन छेद बहुत छोटे हैं और हमें एक एमबरी स्पंज की मदद से इसे थोड़ा घिसना होगा ताकि दूसरी स्टिक के उपरे हुए हिससे इसमें फिट हो सके अब सब कुछ ठीक है और हवाई जहास की बॉड़ी का सामने का हिस्सा तैयार है इसके बाद एक बॉक्स कटर का इस्तिमाल करते हुए हमने प्लेट से उपर की दो सीधी स्टिक्स को निकाला और हर एक के बीच में निशान लगाते हुए उन्हें अलग कर लिया इसके बाद हमने महराप की साइस के तीन टुकडो को निकाला और पंको के कंकाल को जोड़ना शुरू कर दिया इसे इस तरह से करना चाहिए हमने सुपगलो लिया इसे स्टिक्स पर लगाया और उन्हें एक दूसरे से जोड़ दिया हमें बहुत सबर रखना है इस तरह से डिजाइन पर चिपकाना होगा वक्त के साथ हमने सीखा कि कुछ मामलों में आप बोदल के ढखकन पर ग्लू की एक बुन गेरा कर काम को आसान मना सकते हैं और एक स्टिक्स ने ग्लू को लेकर जहां जरुत हो उस जगा पर इसे लगा सकते हैं तो हुआ ये कि हमें बेहतर एरोडैनमिक्स के लिए घुमाओदार उपरी हिस्से वाले सामने का एक पंक मिल गया अब हमें नीचे की तीन स्टिक्स को निकालना है और ऐसा ही लिगने एक छोटा पंक पाने के लिए उसी तरह से सब कुछ करना है चोटा पंक बनाने के लिए आकरी स्टिक को चार जगों से तोड़ना है हमने पॉलिथिन रैप को खोला और अंदर हमने देखा कि दो और चीजें हमारा इंतजार कर रही हैं हम थोड़ी दिर बाद इनका इस्तिमाल करेंगे जब कुगी रैप के साथ खेल रही थी हमने इस साइस का लकडी का एक फ्रेम बनाया आप बेशक इसकी बिना सब कुछ करने की कोशिश कर सकते हैं लेकिन इससे और ज्याद आसानी होगी मास्किंग टेप का इस्तिमाल करके हमने फ्रेम के किनारों पर रैप को लगा दिया ताकि थोड़ा खीचाओ पैदा हो लेकिन ये ध्यान रखना है कि इसे बहुत ज्यादा ना खीचा जाए हमने चेक किया कि ये सभी फंक फ्रेम के अंदर फिट होते हैं या नहीं फिर हमने ये स्प्रे वाली ग्लू को लगडी के इन टुकडों के पास एक तरफ लगा दिया आप एक काम ट्यूब वाली ग्लू को भी इस्तिमाल कर सकते हैं लेकिन स्प्रे के साथ एक बराबर परत बनाना तेज और आसानी से होगा ग्लू के सूखने से पहले हमने सभी चीज़ों को रखा और हुने फ्रेम के उपर लगी हुई रैप से ढख दिया तुरंती किनारों को धेरे से उंगली से दबा दिया ताकि ग्लू अच्छे से रैप से चिपक जाए इसे आखर में ऐसा दिखना चाहिए अब 31 चाकू की मदद से हमने तीनों पंको को उनकी चारों किनारों की तरफ से रैप से काट दिया फिर हमें एक ऐसा खूब सूरा टुकडा मिला जिसमें लकडी के बेस के साथ रैप मसबूती से चिपका हुआ है अब हवाई जहास के पिछले हिससे को सामने के हिससे से चिपकाने का वक्ता आ गया है हमने ग्लू से जोड को गिला कर लिया और हवाई जहास के पिछले हिस्से को थोड़ा उपर उठा कर टेड़ा करके सूखने के लिए छोड़ दिया हमें नहीं पता कि इसके लिए क्या करना चाहिए लेकिन फिर भी, चुकि जोड में बहुत ज़ादा जगह खाली है तो हम पुराने जमाने के लाइफ हैक से आम बेकिंग सोडा का इस्तिमाल करेंगे बेकिंग सोडा के साथ मिलाने पर सूपर ग्लू बहुत तेजी से साख्त हो जाता है अब हवाई जहास के पंके को बनाने के लिए छोटे टुकडे वाले पैकेट को खोलते हैं और हवाई जहास के नाक वाले हिस्से को चिपकाते हैं इस स्लोट में आपको हवाई जहास के पंके की धूरी को रखना और इसे ग्लू से एक बूंचे चिपकाना है पीछे की तरफ हमने रबर बैंड के लिए एक हुग लगाया जो हवाई जहास के पंके को चलाएगा और फिर हवाई जहास के पंके के ब्लेट से खास लोट में हमने कार्बन की काली रोट लगा दी ये पहली बार था जब हमने कार्बन के साथ काम किया और हम बेहद हलके वजन और इसकी सक्ती और टिकावपन से बहुत हैरान थे तो हमें दो ऐसे टुकडे मिले और अब हमें इन्हें लगभग 45 जिग्री के एंगल पर खास शेदो में लगाना है एक ब्लेड दूसरे ब्लेड से बहुत भारी है जिससे ये एक बराबर में नहीं रह पा रहा हमें इन्हें एक बराबर करने के लिए इंब्रेसिव स्पंज से एक ब्लेड को थोड़ा घिसना पड़ा और अब आप चौक सकते हैं लेकिन हमें इन जगों से सामने वाले पंग को तोड़ना है थोड़ा गोंद लगाना है फिर इस तरह एक स्टैंड बनाकर पंग के टूटे हुए हिस्सों को नीचे रखना है ताकि ये सही एंगल पर फिक्स हो जाए आगरकार सामने वाला पंगा तयार है अब हमें इसमें इन दो हिस्सों को चिपकाना है जो पंग को पूरी बनावट के ऊपर रखेंगे फिर हमने पीछे वाले पंग को चिपकाया और इस पंग को इसके बगल में लगा दिया ताकि हवाई जहास को सही रास्ते पर रखने में मदद मिल सके यहां इन छोटी पैट्स के साथ हमने सामने वाले पंग को हवाई जहास की बॉड़ी से जोड़ दिया और जोडों को डोरी से लपेट दिया अब हमने रबर बैंड का एक जरुद भर का टुकड़ा काटा और इसे पीछे के हुग और हवाई जहास के पंके के हुग के बीच में लगा दिया और अचानक हमारा हवाई जहास तयार हो गया यह बहुत ही हलका है और इसका वजन कुछ ही ग्राम है इसकी वज़ा से इसे बहुत लंबे वक तक उड़ान भरने चाहिए इसे शुरू करने के लिए आपको हवाई जहास के पंको को अपने हाथों से कई बार धुमाना पड़ता है और इसे छोड़ने के बाद ये उल्टी दिशा में घूमना शुरू कर देता है इस तरह उड़ान भरने के लिए रगण पैदा होती है लेकिन तार के साथ हमने ये तरीका निकाला की कैसे एक पेचकस को जोड़कर इसे खुद बखुद किया जा सकता है ये बहुत वक्त और मेहनत बचाता है चूँकि ये बहुत हलका है हमें इसे घर पर या बहर बिना हावा वाले मौसम में उड़ाना चाहिए क्योंकि एक हलकी हवा भी इसके किनारों को फार देगी और इसके पंक तोड़ देगी हमारे साथ ये पहले ही हो गया इसलिए हमें इसे ठीक करना पड़ा लेकिन खुशकिस्मती से सुबर गलू की वज़़ से इसे करना बहुत आसान है तो चलिए इसे उड़ाने की कोशिश करते हैं वाह ये सच में उड़ती है काफी वक्त तक हमने बिना हवा के मौसम में इसे उड़ाने की कोशिश करी एक दिन हमने इसे एक प्रोटेक्टिव बॉक्स में ले जाकर जंगल में उड़ान भरने की कोशिश की इस उम्मेद में की जंगल में हवा कम होगी लेकिन मौसम के अपने मन सूबे होते हैं और हवा की दिनों ने इसे उड़ाने की हमारी कोशिशों को लगतार बरबात कर दिया हाला कि ऐसा लग रहा था कि ये पूरे एक मिनेट या उससे भी जादा देर तक उड़ सकता है और कुछ घर पर बड़े मॉडल जो हमने इंटरेट पर देखे हैं उन्होंने इसे एक रबर इंजन पर 40 मिनेट से जादा देर तक उड़ान भरी है ये बहुत ही शांदार लग रहा है हम यकीनन अच्छी मौसम में फिर से कोशिश करेंगे और अपनी अगली किसी वीडियो में पूरी उड़ान दिखाएंगे